Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ Hair wash की वीडियो शेयर कर रही हूँ और Hair wash मैं करवा रही हूँ जशन को। तो काफ़ी टाइम बाद मैं Hair wash की वीडियो शेयर कर रही हूँ। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर देना। तो देखिए, सबसे पहले हमने उसकी ब्रेड को ओपन किया है। एक बार मैं Hair wash करवाती हूँ क्योंकि आप सबको पता है कि ठंड बहुत ज़्यादा है और जशन के बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हेल्दी बाल हैं उसके, जिस वजह से वीक में एक बार ही मैं उसे Hair wash करवाती हूँ। तो उसके बालों में ऑयल बहुत ज़्यादा लगा हुआ था, जिस वजह से मुझे दो या तीन बार शैम्पू करना पड़ा क्योंकि ऑयलिंग बालों में बहुत ज़्यादा हुई हुई थी और वन वीक हो गया तो उसे Hair wash करवाए हुए। तो यहाँ पर मैं गर्म पानी से उसे Hair wash करवा रही हूँ। मिक्स पानी है, मैंने गर्म और ठंडा पानी मिक्स किया है। Hair wash के लिए मैंने यहाँ पर आयुर शैम्पू का यूज़ किया है। बहुत ही अच्छा वाला शैम्पू है। जब इस इस शैम्पू को आप फर्स्ट टाइम यूज़ करेंगे तो आपको ये शैम्पू इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा, आपके बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाएंगे। बट जब अब आप इसे रेगुलर यूज़ करने लग जाएंगे तो आपको इसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे। विंटर एंड समर दोनों में ही इसके रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो जशन को तो आप सबको पता है कि पूरा वीक मैं ऑयलिंग करके रखती हूँ, वो पूरा वीक उसके बाल कवर रहते हैं, तो उसे ये शैम्पू बहुत ही अच्छा सूट किया है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि उसके बालों में ऑयल बहुत ज़्यादा लगा हुआ था, जिस वजह से शैम्पू की पहली बार में तो बिल्कुल भी झाग नहीं होती है। दो या तीन बार मुझे उसे शैम्पू करवाना पड़ता है। जशन के बाल बहुत ज़्यादा लंबे हो रहे हैं। आप सबके बहुत कमेंट आते हैं कि हेयर स्टाइल की वीडियो अब आप नहीं डालते हो, तो सॉरी फ्रेंड्स, अब मैं हेयर स्टाइल की वीडियो शेयर नहीं कर सकती क्योंकि मेरा बेटा बिल्कुल भी नहीं मानता है हेयर स्टाइलिंग के लिए। तो जो Hair wash या फिर जूड़े की वीडियो है वो मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। तो देखिए, सारे बालों पर अच्छी तरह से शैम्पू लगाकर मसाज कर रही हूँ ताकि जितना भी ऑयल डस्ट वगैरह सब कुछ निकल जाए और उसके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएं। विंटर है तो उसके बालों को सूखने में भी कम से कम चार या पाँच घंटे आराम से लग जाते हैं। गर्म पानी से मैं उसे Hair wash करवा रही हूँ क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा है। बाल आप उसके देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा लंबे बाल हैं। बालों की लेंथ तो बस बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, इतने लंबे उसके बाल हो रहे हैं। उसकी एज अभी बहुत ज़्यादा कम है और उसके बाल इतने ज़्यादा लंबे हो रहे हैं।
संभालना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। जशन के लिए भी बालों को संभालना मुश्किल है और हमारे लिए भी। बट जितना हो सके हम उसके बालों की बहुत केयर करते हैं। तो देखिए, एक बार उसे शैम्पू करवा दिया, फिर से मैंने शैम्पू लिया है, उसमें पानी मिक्स किया है और दोबारा मैं शैम्पू कर रही हूँ। अब बालों में बड़ी अच्छी इसकी झाग हो गई है। आपको जो शैम्पू अच्छा लगे आप वो वाला शैम्पू यूज़ कर सकते हैं, बस आपको वो शैम्पू सूट करना चाहिए। उसके, उसमें ज़्यादा केमिकल्स नहीं होने चाहिए, क्योंकि बालों पर हमें केमिकल फ्री चीज़ें ही यूज़ करनी चाहिए। शैम्पू, ऑयल, सीरम, कंडीशनर, ये सारी हमें अच्छी ही यूज़ करनी चाहिए, क्योंकि धीरे धीरे हमारे बालों को जो केमिकल वाली चीज़ें हैं वो धीरे धीरे हमारे बालों को ख़राब करती हैं। हेयर फॉल की प्रॉब्लम हमें हमें होने लग जाती है, हमारे बाल ड्राई रहने लग जाते हैं, ऐसी प्रॉब्लम हमें होने लग जाती है। इन सब की वजह यही होती है जो हम चीज़ें यूज़ करते हैं या फिर हमारी डाइट की वजह से भी हमारे बाल बहुत ज़्यादा झड़ने लग जाते हैं, हेयर फॉल की प्रॉब्लम हमें होने लग जाती है। तो अगर इन बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी। तो देखिए, दूसरी टाइम उसके बालों में कितनी अच्छी झाग हुई है। अब मैं अच्छी तरह से उसके बालों में पानी डाल रही हूँ ताकि जितना भी शैम्पू है वो सारा निकल जाए। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, वीडियो को शेयर भी करना। तो देखिए, जशन के बाल आप देख सकते हैं, इतने ज़्यादा उसके बाल हैवी हैं ना, मेरे हाथ में भी उसके बाल नहीं आते हैं, इतने ज़्यादा उसके बाल हैवी हैं। अच्छी तरह से मैं पानी डाल रही हूँ ताकि सारा शैम्पू निकल जाए। कंडीशनर मैं जशन को नहीं यूज़ करती हूँ, बहुत एक या दो बार ही मैंने उसे कंडीशनर यूज़ किया है। कंडीशनर मैं उसे बिल्कुल भी नहीं यूज़ करती हूँ, क्योंकि कंडीशनर लगाने की कभी ज़रूरत पड़ती ही नहीं है। शैम्पू से ही उसके बाल काफ़ी ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं। तो देखिए, सारा शैम्पू अच्छी तरह से बालों में निकल गया है और अब मैं उसके एक बन बना दूँगी। तो फ्रेंड्स, I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको मिलूँगी अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye.